तो धीरे धीरे टाइम के साथ Meesho ने जो अपने एडवर्टाइजिंग में चेंजेस करे हैं ना, वो एकदम काबिले तारीफ़ हैं। आपको मैं बता दूं कि Meesho का जो ओनली रेवेन्यू सोर्स है वो है भाई एडवर्टाइजिंग, जो वो ऑब्वियसली सेलर एडवर्टाइजिंग करते हैं उससे वो कमाता है। इसलिए आपने देखा होगा बार बार अलग अलग टाइप के कैंपेन्स वो प्रमोट करते रहते हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक न्यू चेंज का Meesho में जो आया है, जिसके तहत आप कीवर्ड के थ्रू टारगेट कर सकते हो कस्टमर को। ये बहुत बड़ी बात है जो कि amazon और Flipkart पे ऑलरेडी काफ़ी टाइम से हो चुका है, बट Meesho पे ये अभी हो रहा है, तो ये एक अच्छी न्यूज़ है। और अभी कुछ ही सेलर इसमें एलिजिबल हो रखे हैं। मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से एलिजिबल हो सकते हैं और कैसे कैसे आपको इस पे वर्क करना है जिससे सेल आप 2x लेके आ पाओ। चलिए, welcome to Rishi commerce, I am Rishi. सीधे वीडियो को स्टार्ट करूंगा। ये मैंने ओपन करा Meesho का सप्लायर पैनल, और हाँ, जो हमारा ऑफर है मंथ एंड ऑफर, वो स्टार्ट हो जाएगा कल से, लेकिन 30 और 31 सिर्फ दो दिन का ऑफर रहेगा। Account management services, training fees और कोर्सेज Flipkart, amazon, Meesho तीनों की जो रहेगी उसमें अप टू 15% तक का डिस्काउंट रहने वाला है। ये नंबर है, आप डायरेक्टली आज में ही अपना स्लॉट बुक कर सकते हैं। कल और परसों में ही ऑफर लाइव होगा, प्लीज आज के लिए आप आस्क मत करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम सीधे आ जाते हैं सप्लायर पैनल पे। तो सप्लायर पैनल पे आप आ जाते हैं एडवर्टीजमेंट में। एडवर्टीजमेंट में जस्ट अ सेकंड में इसको बैक कर देता हूँ। एडवर्टीजमेंट में ऑब्वियसली आपको ऊपर में ये वाला स्लॉट मिलता है। अच्छा हाँ, फ्री एड क्रेडिट की मैंने वैसे Meesho एडवर्टाइजिंग पे कंप्लीट बहुत बड़ी बड़ी वीडियोस बनाई हैं, वो मैं आपको इस वीडियो के एंड में दे दूंगा अगर आपको सीखना है एडवर्टाइजिंग Meesho का तो। तो इसमें जैसे स्मार्ट कैंपेन इंट्रोड्यूस किया Meesho ने, इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ। उसके बाद कमिट बजट का बोला है Meesho ने कि आप बजट कमिट करो वगैरह, इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ, जो आपको बिल्कुल भी नहीं आ, मतलब स्मार्ट कैंपेन भी मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता। और ये लिमिटेड जो अभी लिमिटेड ऑफर चल रहा है कमिट बजट का, उसको भी उसको भी मैं रिकमेंड नहीं करता। बट यहाँ पे एड क्रेडिट का मैं आपको थोड़ा बहुत बता दूं, उसके बाद हम मेन टॉपिक पे आ जाएंगे। ये मैंने किसी वीडियो में नहीं बताया है। तो एड क्रेडिट आपको टाइम टू टाइम मिलते रहता है जैसे जैसे आप एड चलाओगे। लेकिन ये एड क्रेडिट का क्या होता है, एक डेट होती है, जैसे ही अट्ठाईस अक्टूबर से लेके पाँच नवंबर के बीच में ही आप इस एड क्रेडिट को यूज़ कर सकते हो। मतलब पाँच सौ रुपये आप इनको ऐड के लिए यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज आप ऑब्वियसली इसको यूज़ नहीं कर पाओगे, ये एक्सपायर हो जाएगा। तो अगर आपको एड क्रेडिट पे प्रॉपर डिटेल वीडियो चाहिए तो मेरे को एड क्रेडिट लिख देना, मैं बना दूंगा। चलिए सीधे आगे बढ़ते हैं, हमारे मेन टॉपिक पे आते हैं। आप जाते हैं क्रिएट न्यू कैंपेन पे। तो देखिए, जिस टाइम मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई थी ना Meesho advertisement पे, उस टाइम पे सिर्फ एक ही चीज़ थी, मैनुअल कैंपेन आप चला सकते थे। मतलब आपने मैनुअली प्रोडक्ट डालने हैं, मैनुअली उसमें सीपीसी डालना है, मैनुअली उसमें बजट डालना है, सब कुछ मैनुअली था। तो मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई थी वो, और बहुत सारे सेलर ने उससे हेल्प भी ली। बट अब आप देखो, एक तो मैनुअल कैंपेन हो गया जो आप अपने एंड से उसमें प्रोडक्ट डाल के अपने एंड से सब कुछ कर सकते हो। एक स्मार्ट कैंपेन हो गया जिसमें सब कुछ ऑलरेडी हुआ, कैटलॉग भी ऐड हुआ होगा, बजट, उसके बाद आपका सीपीसी सब कुछ Meesho डिसाइड करेगा। एक न्यू कैटलॉग बूस्टर आ गया है जिससे आप नए कैटलॉग पे ऐड चला सकते हो। इन इस पे तो मैं देखिए वैसे डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, इस पर भी बना चुका हूँ, इस पे मुझे नहीं लगता बनाने की ज़रूरत है और मैं ये रिकमेंड भी नहीं करता। न्यू कैटलॉग बूस्टर है, इसमें लो सीपीसी में नए कैटलॉग को बूस्ट कर सकते हैं, तो वो तो आप मैनुअल में भी कर ही सकते हैं, राइट। लेकिन यहाँ पे गारंटीड व्यूज़ का भी यहाँ पर कंसेप्ट आया है सिर्फ न्यू कैटलॉग बूस्टर के लिए, तो इस पर भी वीडियो चाहिए तो बता देना मेरे को। बाकी आज की वीडियो है मेनली इसके बारे में, जो यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आया है top catalog campaign. अब मैं आपको बता दूं मैक्सिमम सेलर, मतलब कई सेलर इसके लिए एलिजिबल हैं। हमारे क्लाइंट्स में भी मैंने देखा कि ओनली टेन परसेंट ही लोग ऐसे हैं, बड़े सेलर जो है स्पेशली जिनकी अच्छी सेल है, वही इसमें क्या है एलिजिबल हो रखा है। तो यहाँ पर आपका इस ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, top catalogues campaign increase orders of your top performing catalogues. तो ये अगर आपके उसमें आ रखा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आ रखा है तो यहाँ पे नॉट एलिजिबल आएगा, आप टाइम धीरे धीरे एलिजिबल हो जाओ। एलिजिबल होने के लिए देखो कोई बड़ा टॉपिक नहीं, सिंपल सा एलिजिबल होने के लिए आपका कोई ऐसा प्रोडक्ट जिसकी अच्छी सेल है, अच्छे रिव्यूज़ हैं, उसके अलावा उसकी जो सर्चिंग है वो बहुत अच्छी हो रही है और कैटलॉग वगैरह प्रॉपर आपने उसका बना रखा है, तो ऑब्वियसली वो एलिजिबल हो जाएगा। स्पेशली टॉप आइटम ही आपका यहाँ पे एलिजिबल होगा। जैसे इन सेलर का एक कैटलॉग जो है वो यहाँ पर एलिजिबल हो रखा है। अब आप इसके बैनर पे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Meesho का यहाँ पर बायर पैनल दिखा रखा है। ये देखिए बायर पैनल है, कोई साड़ी सर्च करता है तो आपका प्रोडक्ट उस कैटेगरी उस लिस्टिंग में टॉप में आएगा उस कीवर्ड पे, राइट। यहाँ पर देखिए आप लिखा लिखा हुआ है show ads only on search, सिर्फ सर्च में दिखेगा आपका एड, वैसे नहीं दिखेगा कि कोई चलता गया और दिख गया। For relevant keywords only, your catalogue will be prioritize for top slots. तीन करोड़ से ऊपर सर्च हर दिन Meesho पे होते हैं। ये आपको समझना ज़रूरी है कि एक दिन में कम से कम तीन करोड़ लोग Meesho पे जाके सर्च करते हैं कुछ ना कुछ, राइट। वो एक सर्च इंजन टाइप हो गया। तो यहाँ पे देखेंगे congrats you have one eligible top catalogue, आपके पास एक एलिजिबल प्रोडक्ट है, एक लिस्टिंग है जो इसमें एलिजिबल है। आपकी जितनी ज़्यादा होगी उतना अच्छा है। और इसमें कमिट किया है Meesho ने six x more visibility, confirm है, ये होना ही होना है। टू एक्स मोर ऑर्डर्स, ये होना ही होना है। देखो सिंपल सी चीज़ है, मैं Meesho को यहाँ पर कोई पार्शियलिटी नहीं करूंगा, बट सिंपल सी चीज़ है। अगर मान के चलिए कोई यहाँ पे साड़ी साड़ी ब्लैक लिखता है और आपका प्रोडक्ट टॉप या इसमें टॉप में कहीं पर आ जाता है, राइट, तो उसके आप खुद समझ जाओ कि विजिबिलिटी और सेल होने के चांसेस डबल ट्रिपल होंगे ही होंगे, राइट। तो इसमें कोई बुरी वो मतलब कोई गलत कमिटमेंट नहीं है। अब यहाँ पर एक लाइन यहाँ पर देखिए डिटेल में लिखी हुई, इसको मतलब शॉर्ट में लिखी हुई है, लेकिन इसको समझना जरूरी है कि only three percent catalogues on Meesho are eligible for this.
जो ये top catalog campaign है ना, इसके लिए सिर्फ तीन परसेंट ही कैटलॉग है जो एलिजिबल है Meesho पे। मतलब Meesho पे अगर एक करोड़ लिस्टिंग है तो उसमें से तीन परसेंट लिस्टिंग ही इसके लिए एलिजिबल है, उनमें से एक इन सेलर का है जो हमारे ये क्लाइंट है। तो इसी तरीके से आप भी अपनी लिस्टिंग्स को इसमें एलिजिबल करा सकते हो। ऑब्वियसली आपकी है तो मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि आप इसमें पार्टिसिपेट करो ही करो, राइट। चलिए अब बात करते हैं कीवर्ड targeting इसमें कैसे हो रही है। थोड़ा नीचे आ जाएंगे, कैंपेन का नेम यहाँ पर कैटलॉग टॉप कैटलॉग्स आ जाएगा, आप इसका नाम कुछ भी रख सकते हैं, आपकी मर्जी है। बट आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए एलिजिबल कैटलॉग है, मैं इसको हटा देता हूँ। अब एलिजिबल, जैसे आपने बहुत सारे सेलर पूछेंगे एलिजिबल कैसे होगा, तो एलिजिबल कैसे होगा, eligibility depends on catalogue ratings, how closely it matches the keyword customer searches for, CPC will be manage automatically. CPC इसमें ऑटोमेटिक मैनेज होगा, Meesho ही करेगा। और सीपीसी मतलब क्लिक्स पर क्लिक पे कितना पैसा जाएगा, राइट। उसके बाद एलिजिबिलिटी आप समझ ही गए होंगे, जैसा मैंने बताया उसी के अकॉर्डिंग एलिजिबल होगा। तो वीडियो को यहाँ तक देख लिया, लाइक जरूर कर दिया करो और सब्सक्राइब कर दिया करो, ठीक है। ओके, एंड ऑफर मैंने जैसे बताया कल और परसों के लिए एलिजिबल होगा, तीस तारीख और इकतीस तारीख ग्रैब कर सकते हैं Flipkart, amazon, Meesho के लिए। चलिए इस कैटलॉग की बात करते हैं। तो ये वाला कैटलॉग है जो कि slip cover, sofa cover, sofa या टेबल कवर हम इसको बोल सकते हैं, इस टाइप का है, देख सकते हैं। इसमें अगर मैं क्लिक करूं तो यहाँ पर देखिए इस टाइप का आ रखा है। उसके अलावा टॉप थ्री एलिजिबल keywords हैं इसके लिए, जो यहाँ पर आप देखिए आई बटन पे लगाएंगे तो the catalogue will be prioritize at the top slot of the search result when customer search for these keyword. अगर कस्टमर सोफा कवर लिखेगा, sofa cover set five seater लिखेगा, सोफा कवर सेट लिखेगा, ऑब्वियसली जब भी कस्टमर सर्च करता है उसको कवर चाहिए तो वो सोफा कवर लिखेगा या सोफा कवर सेट लिखेगा या sofa cover set for five seater लिखेगा। अगर इन तीन कीवर्ड को कस्टमर लिखेगा तो आपका ये प्रोडक्ट टॉप में आएगा। टॉप में मतलब अगर मोबाइल में अगर मैं बात कर रहा हूँ तो पहले, दूसरे या तीसरे स्लैब में आ जाएगा, और अगर डेस्कटॉप की बात करें तो फर्स्ट में ही आ जाएगा। इसकी रेटिंग आप देख सकते हैं, लास्ट तीस दिन में इसके हज़ार से ऊपर ऑर्डर है। सेलिंग प्राइस ये है और डेट अपलोडेड इस डेट को डाला गया था, स्टॉक अभी इसमें इतना है। तो इस तरीके से यहाँ पे डिटेल में दे रखा है ये प्रोडक्ट क्या है, कैसा है, इस पर आपको लगाना चाहिए। तो ऑब्वियसली लगाना चाहिए, नहीं लगाना चाहिए वो तो मैंने बोल ही दिया कि कन, आपको कंफर्म लगाना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखिए इससे फ़ायदा क्या होगा, प्रोडक्ट सेल होगा आपका, ठीक है, उससे आपका ब्रांडिंग भी बनेगी, उससे आपका ब्रांड को लोग जानना भी शुरू कर देंगे, आपके प्रोडक्ट को लेंगे तो वहाँ से आप अपनी ब्रांडिंग खींच सकते हो और प्रोडक्ट को भी इसमें एलिजिबल करा के आप अपना सारे कैटलॉग को विजिबिलिटी इंक्रीज कर सकते हो। थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर बजट आपने खुद सेलेक्ट करना है, आप मैनुअली भी बजट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर मान के चलिए आपका अच्छा बजट है तो मैं बोलूँगा आप हज़ार रुपये पर डे इस पर ज़रूर लगाइए, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आपका एलिजिबल है तो इसका मतलब आप अच्छे सेल कर रहे हो, आपकी अच्छी सेल है, अच्छा रेवेन्यू है, तो हज़ार रुपये पर डे आप लगा सकते हैं। अगर हज़ार नहीं तो पाँच सौ रुपये पर डे मिनिमम पे आप जा सकते हैं। ये ऑटोमेटिकली क्लिक्ड है, अगर आप मैनुअली लगाना चाहें तो यहाँ पे मैनुअली भी लगा सकते हैं, राइट। उसके बाद आपने डेट यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। तो मैं बोलूँगा शुरू में आप एक हफ्ते का टाइम लगाइए, एक हफ्ते में रिजल्ट चेक करिए। एक हफ्ते में अगर आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर डे लगाएंगे तो साढ़े तीन हज़ार रुपये जाएंगे, और अगर हज़ार रुपये सात हज़ार जाएंगे, ठीक है। उसके बाद कंटिन्यू टू सबमिट आपने कर देना है। सीपीसी वगैरह इसमें Meesho जो है वो अपने एंड से सिलेक्ट कर लेगा। सो Meesho के एड्स में ये पहला ऐसा अपडेट है जिसको मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। इसके अलावा और भी इसमें अपडेट आए थे, जैसे स्मार्ट कैंपेन आया था जिसमें सारा Meesho करेगा, मैं बिल्कुल उसको मैंने रिकमेंड नहीं किया था। उसके बाद न्यू कैटलॉग बूस्टर, इसको मैं रिकमेंड नहीं किया। स्मार्ट कैंपेन मैंने रिकमेंड नहीं किया। तो बहुत सारी चीज़ें मैंने रिकमेंड नहीं करी क्योंकि मुझे पता है उससे बेहतर आप एडवर्टीजमेंट को खुद से सीख के कर सकते हो। बट यहाँ पे टॉप कैटलॉग कैंपेन वाला है, इसको आपको करना चाहिए क्योंकि स्पेसिफिक आप कीवर्ड को टारगेट कर रहे हो, और जब कस्टमर के सामने कोई प्रोडक्ट दिखाया जाता है ना तब वो कम खरीदता है, लेकिन जब वो खुद सर्च करके वो प्रोडक्ट देखता है तो तब वो ज़्यादा खरीदने के चांसेस उसके। चलिए, वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई है तो हेल्पफुल ज़रूर लिख देना। किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताएं आपका इस पे क्या राय है। ये जो टॉप कैंपेन कैटलॉग कैंपेन का ऑप्शन आया है आप मुझे कमेंट में बताना। इस वीडियो के एंड में डिटेल एडवर्टीजमेंट की जो वीडियोस हैं उनका लिंक दे दूंगा, जाके चेक कर सकते हैं। और हाँ, एंड में बस एक ही चीज़ और बोलूँगा कि तीस और इकतीस को ऑफर लाइव हो जाएगा कल और परसों, जाके ग्रैब कर सकते हैं। और हाँ, व्हाट्सएप चैनल ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेना सारे के सारे, फर्स्ट कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। Till then, thank you very much, keep selling on Meesho.